एक तरफ जहां भारतीय रेलवे में बुलेट ट्रेन की बात हो रही है तो वहीं दूसरी तरफ पूर्वांचल के कुशीनगर जिले से होकर बिहार जाने वाली रेलवे लाइनों पर अभी तक डीजल इंजन से ट्रेनों का संचालन हो रहा। बता दें कि जिले के अंतर्गत आने वाली रेल लाइनों पर तारों को बिछाने के लिए खंभे काफी दिनों से लगा दिए थे, जिस पर अब काम पूरा हो चुका है। इन कामों की समीक्षा को लेकर रेलवे विभाग ने सीआरएसएस स्पेशल ट्रेनों के संचालन का ट्रायल किया, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक इंजन के साथ तीन बोगियां थीं, जिसमें रेलवे विभाग के अधिकारी और रेल विद्युत इंजीनियर से लेकर उसके कर्मचारी मौजूद थे।
सी आर एस साहब का ट्रायल इंस्पेक्शन था इलेक्ट्रिक सिस्टम का ट्रायल सी आर साहब किए।
तो कहाँ से कहाँ तक ये ट्रेन?
कटकुइया से लेकर के और कप्तान का ट्रायल इंस्पेक्शन हुआ।
अच्छा अच्छा तो इसमें क्या किस बात का ख्याल रखा गया केवल बहुत तेज़ गति से?
इसमें जो है फिट देते हैं सी आर साहब कि कटकुइया और कप्तान के बीच में इलेक्ट्रिक ट्रेन मतलब चल सकती है।
जी जी।
वहीं इलेक्ट्रॉनिक ट्रेनों के चलने से आम रेल यात्रियों में उत्साह देखा गया।
पहले छोटी लाइन थी, उसके बाद इसको ब्रॉडगेज करा, इनने बड़ा कर दिया, बड़ी लाइन बना दी। उसके बाद अब धीरे धीरे इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक लाइन गोरखपुर से लेके कहाँ तक, थावे तक रेलवे ने सुविधा दी हम लोगों को यात्रियों के लिए। अब ये अब ये इलेक्ट्रॉनिक होने से हमें बहुत सारी ट्रेनें नई मिलेगी हमको हमारी यात्रा करने के लिए, एवं ट्रेन की स्पीड बढ़ जाएगी हमारी, हैं। उसके बाद मतलब ट्रेनें ज़्यादा मिलेगी तो यात्रियों को सुविधा मिलेगा उससे।
यात्रियों ने बताया कि ट्रेनों के संचालन से ट्रेनों की संख्या बढ़ने के आसार हैं और साथ इलेक्ट्रॉनिक ट्रेनों से गति तेज हो जाएगी, जिससे देर से चलने वाली ट्रेनों से लोगों को निजात मिलेगी। बता दें कि इन दिनों कप्तानगंज थावे रूट से लगातार ट्रेनों का रद्द होना लोगों के लिए एक समस्या बनी हुई है। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि रेल विभाग इन इलेक्ट्रॉनिक ट्रेनों के संचालन के बाद उस रूट पर सुधार करेगा। Punjab Kesari टीवी के लिए कुशीनगर से अनूप कुमार की रिपोर्ट।